अगर कुछ मीठा खाने के मन हो दोस्तों तो मेरा तरीका से एक बार ऐसा जलेबी आप लोग बनाइए, बहुत अंदर से रस भरी और ऊपर से कुरकुरी बनाकर एक बार ज़रूर खाइए आप लोग। उसके बाद से हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये जलेबी आप लोग की कैसी लगती है। तो बहुत बेहतरीन इसको हम बनाकर तैयार करेंगे। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है Mamita Sahani cooking चैनल में। तो आज दोस्तों हम पूरा पहली बार जलेबी की रेसिपी लेकर चैनल पर अपना आए हुए हैं। तो जी आप लोग पूरा वीडियो का अंत तक बने रहिएगा, वीडियो कहीं भी बीच में छोड़ के मत जाइएगा। जैसे मेरे जलेबी वाला रेसिपी आप लोग की अच्छी लगती होंगी तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, अपना प्यारा हाथों से हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जलेबी की रेसिपी आप लोग की कैसी लगती है। तो यहाँ पर एक कटोरी भर कर चीनी ले रहे हैं, इसी कटोरी से पानी डाल लेते हैं हम दो कटोरी। तो एक कटोरी हो गया और एक कटोरी डाल लेते हैं, दो कटोरी डालिए पानी। बस इसको एक चिपचिपी से चाशनी बना लेते हैं, घुलने देते हैं चीनी को अच्छे से। तो कोई भी आप पेन वगैरह लीजिएगा तो थोड़ा जो जलेबी के जो चाशनी बनाने के लिए तो थोड़ा गहरा वाला लीजिएगा, जैसे लिए है मैं ये पेन वैसा ही। तो यहाँ पर थोड़ा सा केसरिया कलर डाल रहे हैं, फूड कलर कलर के लिए, इससे बहुत कलर बेहतरीन आता है। तो अच्छे से इसको चीनी को घुलने देते हैं पहले, बहुत बेहतरीन लगता है दोस्तों। बस देख लीजिए बढ़िया से उबाल आ गया। अब चाशनी को पकने देते हैं। अब यहाँ पर ले रहे हैं एक कोई भी बड़ा बोल लीजिएगा, तो यहाँ पर इसी बोल में डाल लेते हैं मैदा। अब यहाँ पर घी डाल लेते हैं, देसी घी है, घी दिखाए थे वही घी है, दो चम्मच के करीब डाल लेते हैं। बस एक इनो के पैकेट लगता है दोस्तों, आप एकदम से ना बहुत जल्दी फटाफट बन जाता है। तो यहाँ पर पूरा जो पैकेट है पूरा इसमें ढाल लेते हैं। ज़्यादा इसको नहीं ज़्यादा फेंटने के नहीं झंझट रहता है और नहीं पूरा ओवरनाइट रखने के झंझट रहता है। बस पूरा अच्छे से इसको इनो और घी डालकर एक मोइन लगा लेते हैं, पूरा अच्छे से मिला लेते हैं।
तो ये देखिए मिला लिए बढ़िया से। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको बैटर एक बना लेते हैं जलेबी वाला, नहीं पतला नहीं गाढ़ा, एकदम से ना पूरा मीडियम साइज बनाएंगे। तो अपनी चैनल पर दोस्तों पहला बार जलेबी हम बना रहे हैं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जलेबी के रेसिपी अच्छे बनाए हैं कि नहीं बनाए हैं। पूरा लाइफ में पहला बार बना रहे हैं जलेबी, तो इस रेसिपी पर, जलेबी वाला रेसिपी पर ढेर सारा प्यार अपना दुलार आशीर्वाद दीजिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए बना लिए पूरा बैटर। अब क्या चीज़ में हम बनाएंगे, जो नमक के थैली आता है, आपके दूध के पैकेट है, चाहे पाइपिंग बैग है तो ले लीजिएगा। तो अच्छे से इसको थोड़ा फाड़ लेते हैं फैलाकर। बस एक गिलास लीजिएगा, उसमें गिलास ले रहे हैं, बस ऐसा पूरा फैलाकर इसमें डाल लेते हैं। नहीं तो आपके पास कोई केचप के बाटल है तो उसमें भी भरकर आप बना सकते हैं। तो अच्छे से देख लीजिएगा, बढ़िया से इसको इसमें पूरा डाल लिए। अब बस कोना उठा लेते हैं, पूरा घुमेट लेना है। और थोड़ा सा इसको जो है इसमें हम कट लगाएंगे। अब यहाँ पर पेन में तेल रख दिए थे गर्म होने के लिए, तो बस फटाफट तो जलेबी के शेप दे लेते हैं। पहला बार बना रहे हैं तो थोड़ा ऐसा मुझे लग रहा है, तो अच्छे से पूरा घुमा घुमा कर बना लेते हैं। तो पूरा एक बगल से पहले बढ़िया से गोल्डन होने देते हैं। तो देख लीजिए कितना बढ़िया गोल्डन हो गया। तो बढ़िया से इसको पलट लेते हैं, वैसा ही गोल्डन कर लेते हैं दोनों बाजू से। कितना अच्छा दिख रहा है एकदम से ना, कुरकुरी से बनकर तैयार होता है जलेबी दोस्तों। तो देख लीजिए एकदम कितना अच्छा। आप चाशनी लेते हैं, चाशनी हमारा तैयार है। अब बस फटाफट इसमें डालकर इसको हम चाशनी में टिप कर लेते हैं। ज़्यादा देर तक नहीं रखना है इसको, बस डालना है दस सेकेंड के लिए और बस निकाल लेना है। तो देख लीजिए डाल डाले दस सेकेंड छोड़े इसमें, तो देख रहे हैं कितना प्यारा एकदम से ना जो जलेबी है बनकर तैयार हुआ है। तो फटाफट निकाल लेते हैं इस चाशनी से अलग।
तो अच्छे से फिर से वैसा ही बनाते हैं। तो आप लोग ज़रूर एक बार कमेंट हमें करेंगे तो बहुत जाकर खुशी मुझे लगेगी कि कोई तो कमेंट किए हैं कि जलेबी की रेसिपी हम कैसे बना रहे हैं। तो पूरा अच्छे से थोड़ा मेरा जो पैन है छोटा है, आप लोग के पास थोड़ा फैला होगा तो आप उसमें पाँच से छः बना सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से कोई छोटा हो जा रहा है, कोई बड़ा हो जा रहा है, जितना जगह है उतना जगह में हम बना रहे हैं। देख लीजिए पूरा ये भी हो गया। तब चाशनी में तुरंत उठा उठा कर डाल लेना है, डालकर तुरंत निकालना है। दस सेकेंड के बाद, ज़्यादा देर नहीं करते हुए देख लीजिए। तो पूरा इसको दस सेकेंड बस, ज़्यादा नहीं है, बस फटाफट इसमें से निकाल लेते हैं। फिर से ऐसा ही बनाते हैं। तो अच्छे से बना लेते हैं पूरा। नीचे से पेन से जो पेन है पूरा अच्छा से गर्म हो गया है तो डालते के साथ में छोड़ दे रहा है। तो एकदम कितना बढ़िया दिख रहा है, बहुत अच्छा, बहुत कुरकुरी। और बस ऐसा ही पूरा सभी को बारी बारी से बना लेंगे। जाते हैं हम मार्केट में, खाते हैं जब जलेबी, वही वाला जलेबी बना रहे हैं हम दोस्तों। बस उठाकर इसको भी चाशनी में डाल लेते हैं। बस चाशनी में डालना है, फटाफट निकालना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो एकदम से ना बन जाएगा पूरा नरम। थोड़ा इसको हम बड़ा ही बना दिए। तो बस इसको पलट लेते हैं। तो ऐसा ही पूरा दोस्तों बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा एकदम से ना रस रसीली रस भरी अंदर से जलेबी और ऊपर से एकदम से ना कुरकुरी क्रिस्पी है बनकर तैयार है। देखिए दिख रहे हैं कितना अच्छा। तो ये लीजिए दोस्तों पास से दिखा रहे हैं, एक आपको हम तोड़ के भी दिखा देते हैं। देखिए कितना बढ़िया कुरकुरी बनकर तैयार हुई है।
ये देखिए, आप रस भी दिखा देते हैं। देखिए कितना बढ़िया अंदर तक रस खींच कर तैयार हुई है ये जलेबी। तो अगर दोस्तों ये जलेबी के रेसिपी आप लोगों के अच्छी लगती होंगी तो please please like share subscribe करना मत भूलिएगा। अपनी दोस्तों के साथ ये जलेबी की रेसिपी ज़रूर शेयर करिएगा। अपना प्यारा प्यारा हाथों से हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जलेबी की रेसिपी आप लोग के कैसी लगती है। तब तक के लिए मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।